हाय गाइस, मेरा नाम है sahil khanna और आज की वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले News है Ashneer Grover की। तो उन्होंने पुलिस वालों को बोला है कि भाई उनके अगेंस्ट जो एफआईआर फाइल करी गई है उसको बंद किया जाए। 30 सितंबर को भाई इन्होंने सेटलमेंट किया है ना भारत पे के साथ में, मतलब सेटलमेंट का मतलब मैं एक तरह से मान के चल रहा हूँ, इन्होंने माना है कि इन्होंने घोटाला किया था और वो सेटलमेंट करी गई है। बहुत सारे करोड़ों रुपए के, मतलब मैं कहूँगा अपने शेयर्स दिए गए हैं एज अ चैरिटी या फिर एज अ सेटलमेंट। अगर हम Ola Electric की बात करके चले तो भाई उनको नोटिस मिल गया है मिसलीडिंग एड्स के लिए। पिछले कुछ टाइम से हम देख रहे हैं Ola Electric का बुरा टाइम शुरू हो चुका है। शेयर प्राइसेस पे भी घटते हुए दिखाई दे रहे हैं, सोशल मीडिया पे भी नेगेटिव हिट आ रही है, अस्सी हज़ार से ज़्यादा कंप्लेन्स आ रही है मंथली बेसिस के ऊपर और भाई सब लोग परेशान हैं। अगर देखा जाए तो मार्केट शेयर इसी चक्कर में इनका घटता हुआ दिखाई दे रहा है। तो देखो कहाँ जाती है पूरी पूरी कहानी Ola के ऊपर। बाकी फेयर वर्क इंडिया ने रेटिंग निकाली है 2024 के अंदर, जिसके हिसाब से Ola, Uber, Porter इन सबको जीरो रेटिंग मिली है, मतलब 10 में से जीरो नंबर। अगर हम बिग बास्केट की बात करके चले तो भाई इस लिस्ट के अंदर टॉप पे आ रहा है big basket, Swiggy, urban company और Zomato. 10 में से 6 नंबर मिले इनको, मतलब देखा जाए तो सबके सब एवरेज ही है। और ये जो रेटिंग निकाली गई है गिग वर्कर्स के लिए निकाली गई है कि किस तरीके से उनकी लाइफ को किया जा रहा है सही। बाकी मेरे को लगता है अगर ज़्यादा चीज़ें करोगे ना तो जो कुछ बन रहा है ना प्रॉफिट, वो भी नहीं बनेगा। एक डायरेक्शन दिखाई दे रही है प्रॉफिट की, वो तो है। अब कोई लोग बोलेंगे कि भाई तू कैपिटलिस्ट है, बट देखो सिंपल सी बात, सब कुछ दे रही है कंपनी अभी के टाइम पे। अगर कोई 12-14 घंटे काम करेगा तभी वो उस लेवल का पैसा कमा पाएगा जिस लेवल का आप यूट्यूब पे सुनते हो। 4 घंटे 5 घंटे में नहीं होगा। तो 4 घंटे 5 घंटे के हिसाब से, पैरामीटर के हिसाब से इसको जज किया गया होगा अगर देखा जाए तो। बाकी Rapido की बात करके चले तो वो Ola से आगे निकल गया है डेली ट्रिप के अंदर। उन्होंने बोला Uber के बराबर पहुंच गए हैं हम, Ola से आगे निकल गए हैं। 2.5 मिलियन डेली ट्रिप्स वो करते हैं। 55% जो राइड्स है वो बाइक से होती है और कैब से 25 से 30% इनका ग्रॉस ऑर्डर वैल्यू निकल के आता है। अगर हम बाइक राइड्स की बात करके चले तो वहाँ मार्जिन नहीं बन रहा है, 4-5% का ही एबिटा मार्जिन के ऊपर ही ऑपरेट कर रहे हैं। बट इनका टारगेट ये है कि भाई ये एक एंट्री पॉइंट हो सकता है लोगों के लिए कि भाई वो Rapido को बाइक के लिए यूज़ करेगी क्योंकि वो सस्ती पड़ती है। उसके बाद में जब उनको कैब की जरूरत पड़ेगी तो उसी ऐप से वो कैब भी बुक कर लेंगे। बाकी Magicpin 1.5 लाख डेली ऑर्डर्स पे पहुंच गया है ONDC के अंदर, सबसे तेजी से बढ़ रहा है भाई, 15x पिछले 15 महीने के अंदर ग्रोथ रेट। ONDC के अंदर अगर मैं कहूँगा कोई ढंग से काम कर रहा है वो Magicpin ही है। बायर साइड पे पेटीएम, टाटा न्यू, Ola, बहुत सारी ऐप्स है, बट 90% जो फूड ऑर्डर्स है वो Magicpin फुलफिल कर रहा है। ये नंबर बहुत बड़ा है अगर देखा जाए तो। अगर फ्यूचर के अंदर ONDC फटा ना तो सबसे बड़ा फायदा Magicpin को ही मिलता हुआ दिखाई देगा। बाकी Zomato के सीईओ की बात करके चले तो उन्होंने बोला है कि भाई हमने सारा मोटिवेशन खो दिया आईपीओ निकालने के बाद में। बेसिकली अपनी टीम की बात कर रहे हैं, जो टॉप मैनेजमेंट वाले हैं उनको ईसॉप के नाम पे आईपीओ के टाइम पे बहुत सारा पैसा मिल गया है। अब पैसा आ गया है, फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा सेटल हो गए हैं, तो वो किक नहीं आ रही काम करने की, उनका ऐसा कहना है। उनका कहना है अब हमको चेंज करना पड़ेगा, मतलब टॉप मैनेजमेंट से बहुत सारे बंदे बदलते हुए दिखाई दे सकते हैं हमको। अभी रिसेंटली दीपेंद्र जी खबरों के अंदर आए थे जब पता लगा था कि भाई वो शार्क नहीं बन रहे हैं क्योंकि स्विगी घुस गया इसके अंदर। वीडियो में आगे जाने से पहले आपको याद दिलाना चाहूंगा, आपने लाइक का बटन नहीं दबाया, लाइक का बटन दबा दो, चैनल को कर दो सब्सक्राइब, और sahil khanna वाले चैनल को भी कर दो भाई सब्सक्राइब। नो ब्रोकर वाली वीडियो डाल दी है और इससे पहले भी एक वीडियो डाल दी थी। कई लोग कह रहे थे भाई News टाइप की फील आ रही है, तो News टाइप की फील आ रही है तो वहाँ पे मान के चलो long form of single news मिलेगी अगर आप उस तरीके से कंसिडर कर रहे हो। मैं उसको केस स्टडीज़ कंसिडर कर रहा हूँ, तो सपोर्ट करो वहाँ पे भाई, मज़ा आएगा। अगर इनके Blinkit की बात करके चले तो उसने जीएसटी इनवॉइसिंग फॉर बिजनेस शुरू कर दिया है। एक ये इनोवेशन हो रहा है अगर देखा जाए तो Blinkit पर बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। अगर हम शार्क की बात करके चले तो जो Snapdeal के को फाउंडर है कुणाल बहल, वो ज्वाइन कर रहे हैं शार्क टैंक सीजन 4 को एज अ शार्क। मतलब ओयो वाले निकले हैं, Snapdeal वाले आए हैं। Hope for the best. Snapdeal की उतनी अच्छी रेपुटेशन नहीं है अगर स्टार्टअप इकोसिस्टम की बात करके चले तो। मैंने एक वीडियो डाली थी थोड़े टाइम पहले फंडिंग के अराउंड, उसके अंदर मैंने बताया था कि भाई फंडिंग के ड्रॉबैक्स क्या-क्या होते हैं और क्या-क्या फेलियर स्टोरी सही है, उसको देखना। उसके अंदर मैंने Snapdeal का भी जिक्र किया था। अगर हम Boat की बात करके चले तो 53.5 करोड़ का उन्होंने लॉस रिपोर्ट किया है फाइनेंशियल ईयर 24 के अंदर। ये लॉस इंप्रूव होता हुआ दिखाई दिया है फाइनेंशियल ईयर 23 के अंदर। ये 101 करोड़ का था। इनका जो ऑडियो बिजनेस है वो 5% बढ़ता हुआ दिखाई दिया है और एबिटा मार्जिन 9% के ऊपर पहुंच गया है। बाकी जो वियरेबल सेगमेंट है उसके अंदर भाई बहुत ज़्यादा कंपटीशन चल रहा है, इस चक्कर में मार्जिन घटते हुए दिखाई दे रहे हैं। देखते हैं वियरेबल वाली कैटेगरी कहाँ जाएगी, क्योंकि सबके सब वॉच में लड़ रहे हैं। अब रिंग एक नया प्रोडक्ट निकल के आ गया है, फ्यूचर के अंदर हो सकता है ये सारी रिंग वाली ट्रैकिंग ईयरपॉड टाइप की चीज़ के अंदर आने लग जाए। ये वो आपका मूवमेंट भी ट्रैक कर लेगा, बहुत सारी और भी चीज़ें ट्रैक कर ले। कहाँ जाएगी वियरेबल पता नहीं, सबके सब लड़ने में तो लगे ही हुए हैं इसके अंदर। बाकी सारेगामा की बात करके चले तो वो 51% स्टेक खरीद सकता है धर्मा प्रोडक्शंस का। आरपी संजीव गोइंका ग्रुप खरीद सकता है इसको। अभी हमने रिसेंटली ही देखा था कि भाई उन्होंने पॉकेट एसेस को खरीदा था, जो कि एक यूट्यूब चैनल भी है और अच्छा काम कर रहे हैं। मैंने उनके साथ में FoundersUnfiltered भी किया था। अब शायद ये इनको भी खरीद सकते हैं, लेट्स सी कहाँ जाती है। जिनको नहीं पता इस ग्रुप के बारे में, आईपीएल देखते हो तो गुजरात जायंट की जो क्रिकेट आईपीएल टीम है वो इन्हीं के पास में है और आपने देखा होगा इनको शायद ना, वो बहुत बड़ा केएल राहुल के साथ में जो पंगा हुआ था वो यही थे। बाकी रिलायंस की बात करके चले तो उन्होंने लग्जरी स्किन केयर ब्रांड निकाल दिया है अगस्तियस बार्डर, हो सकता है मैं ढंग से बोल नहीं पा रहा हूँ क्योंकि भाई ये सुपर लग्जरी है, तो जान करके इसको ऐसा बनाया जाता है ताकि हम जैसे बंदे इसको बोलना पाए ढंग से। बट इनका कहना है कि इसके अंदर जो फॉर्मुलेशन यूज़ करी जा रही है वो 30 साल की रिसर्च लगी है उस प्रोडक्ट को बनाने के लिए। अवार्ड विनिंग फॉर्मूला है। 2018 के अंदर ये ब्रांड निकला था और उसके बाद से इन्होंने कल्ट फॉलोइंग बनाई थी। विक्टोरिया बेकम, प्रियंका चोपड़ा जैसे सेलिब्रिटीज को यूज़ करते हैं। बाकी एयरटेल की बात करके चले तो वो टाटा प्ले को खरीद सकता है, ठीक है ना। ये बहुत अच्छी बड़ा एक्विजिशन हो सकता है मेरे हिसाब से। एयरटेल के पास में एयरटेल एक्सट्रीम है जो कि ओटीटी का क्लब दे रहा है। टाटा प्ले लेने के बाद में ये अपने शायद एयरटेल एक्सट्रीम के अंदर आपको केबल भी देने लग जाएगा। फिर देखो ये कहानी कहाँ जाती है, क्योंकि जियो के पास में जियो टीवी है, जियो के पास में अपना जियो सिनेमा है, हॉटस्टार भी आने वाला है, तो शायद एयरटेल लड़ने की तैयारी कर रहा है। बाकी Sony इंडिया की बात करके चले तो उनका एड रेवेन्यू 11% घटता हुआ दिखाई दिया, 2912 करोड़ के ऊपर पहुंच गया फाइनेंशियल ईयर 2024 के अंदर। नेट प्रॉफिट भी 19% घटता हुआ दिखाई दिया है, बट कंपनी जो है उनका जो कंटेंट कॉस्ट है वो घटती हुई दिखाई दी है 3% से। मतलब कह सकते हो आप कंटेंट के अंदर इन्होंने कम पैसा खर्च किया है, बाकी ओवरऑल सब कुछ अच्छा नहीं रहा है। बाकी मुझे लगता है ओटीटी के अंदर बहुत अच्छा काम कर रहा है Sony, बहुत अच्छा काम कर रहा है। कम सीरीज निकालता है और जो निकालता है बहुत इफेक्टिव निकालता है। बाकी निखिल कामत की बात करके चले तो वो क्रिकेट टीम को खरीद रहे हैं GEPL के अंदर, global e cricket premier league. ये ई स्पोर्ट होने वाला है, बेसिकली आईपीएल टाइप का ई स्पोर्ट। पिछला सीजन जो था उसके अंदर कोई ओनर नहीं थे, बट इस बार ओनर्स आ रहे हैं। बाकी सचिन तेंदुलकर की बात करके चले तो उन्होंने अमेरिकन क्रिकेट लीग के अंदर स्टेक खरीद लिया है, मतलब ये को ओनर बन गए हैं। 4 अक्टूबर से 14 अक्टूबर के बीच में टूर्नामेंट होने वाला है। ये बेसिकली 60 बॉलों का मैच होने वाला है। टी टेन भी ऐसे कुछ बनाया गया था, वैसे ही कुछ मान के चलो इसको। देखते हैं कहाँ जाती है पूरे क्रिकेट की कहानी। मुझे लगता है एक एक टाइप का गेम और बनाया जा सकता है, जैसे 50 ओवर का मैच है ना, उसको 25-25 ओवर का कर दिया जाए, मतलब 25 ओवर की एक इनिंग, देन 25 ओवर की। सचिन ने, सचिन तेंदुलकर ने एक बार बताया, बोला भी था ये वाला ना, और मुझे लगता है बहुत बढ़िया चीज़ है। मतलब दो ट्वेंटी टी ट्वेंटी टेस्ट वाले तरीके से, मतलब बड़ा बड़ा रन पड़ रहे हैं, मज़ा ही आ जाएगा। बाकी अगर इसरो की बात करके चले तो उनकी सैटेलाइट अब मीथेन मॉनिटरिंग करने में मदद करेगी ONDC की। बेसिकली ONDC के लिए लॉस है ना, जितना भी एमिशन हो रहा है, जितना भी वेस्ट हो रहा है मीथेन का, ONDC को लॉस हो रहा है, तो वो सैटेलाइट से ट्रैक करते हैं कि भाई कहाँ से हो रहा है और उसको रिड्यूस करने की कोशिश कर रहे हैं। तो अभी तक वो यूरोपियन स्पेस एजेंसी की सैटेलाइट यूज़ कर रहे थे, अब वो इसरो की यूज़ करेंगे। इनका टारगेट ये है 50% से ज़्यादा एमिशंस को बचाना है 2027 तक और 80% तक लेके जाना है इसको 2030 तक। तो सिंपल सी बात, एमिशन घटने का मतलब प्रॉफिट बढ़ता हुआ दिखाई देगा। बाकी हुंडई इंडिया की बात करके चले तो उन्होंने आईपीओ की वैल्यूएशन को 19 बिलियन डॉलर पे कट कर दिया है। पहले 25 बिलियन डॉलर की वैल्यूएशन के ऊपर आ रहे थे, अब 19 पे आ रहे हैं, पता नहीं क्यों। भाई आईपीओ निकालो, बिक तो जाता ही है, लोगों का कल तो है नहीं, कुछ भी निकालो खरीद तो लेते ही है लोग, तो मेरे हिसाब से निकाल लेते हैं, जितने में निकल रहा है काट लो।
बाकी देखो अभी इस टाइम में ना ऑटोमोबाइल सेक्टर का हाल तो अच्छा नहीं है। अगर हम पिछली कुछ आप न्यूज़ फॉलो कर रहे हो पिछले दो तीन दिन से, तो हम यही बातें कर रहे हैं कि ऑटोमोबाइल बहुत सारी गाड़ियाँ खड़ी पड़ी है, बिक नहीं रही है गाड़ी उस लेवल पे, डिक्लाइन भी आ रहा है। तो सिंपल सी बात, इतने अच्छे नंबर्स नहीं होने चाहिए लॉजिकली आईपीओ के, बट देख लेना जो भी निकालोगे बिक जाता है भाई। ये वो वाला सीन है, आईपीओ एक गंजे को कंघी बेचने वाला सीन है, बस बेचो वो बंदा खरीद लेता, कहता भाई मैं ले ही लूँगा, मैं ही, मेरे लिए बना है तू। बाकी मार्केट की बात करके चले तो मार्केट का हालात देख सकते हैं, कौन रहा ऊपर कौन रहा नीचे। और इसी के साथ में आज की Business News खत्म होती है। उम्मीद करता हूँ आपको मजा होगा। लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट बताना वीडियो कैसी लगी। बाय, गुड नाइट, शब खैर, खुदा हाफिज़, गुड मॉर्निंग और जब भी वीडियो देख रहे हैं, जय हिंद, वंदे मातरम और दुआ में याद रखना।